हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास ट्वेल्थ की POLITICAL SCIENCE का चैप्टर आपके NCERT में है फिफ्थ, समकालीन दक्षिण एशिया। 2022-23 के लिए इंपॉर्टेंट है और आप इसको एक बार सिलेबस को देख लो। ये जो टॉपिक है इसके अंदर दे रखे हैं ना आपके सिलेबस में, ये सारे के सारे टॉपिक जो हैं ये सेम आपके NCERT वाले हैं। तो इसमें आपका कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि न्यू आपको ऐड मिले, यानी कोई ऐसी नई चीज़ नहीं है इसके अंदर। जिस स्टूडेंट ने लास्ट ईयर वाली हमारी वीडियो देख रखी है वो अगर इस वीडियो को नहीं भी देखेगा तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि सेम उस साल भी यही सिलेबस था पिछले साल और इस साल भी यही है, तो दोनों जगह एक ही चीज़ आपको देखने को मिलेगी। अगर आप अभी 2022-23 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखना। जो पॉइंट मैं आपको बताऊंगा, जो चीज़ें आपको बताऊंगा, उससे बाहर आपके एग्जाम में कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, सारे क्वेश्चन यहीं से आएंगे। और प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन आते हैं मैं आपको टाइप भी बताऊंगा किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो वीडियो आप ध्यान से देखना ताकि सारी चीज़ें आपको समझ में आए। मेरा नाम है सत्येंद्र प्रताप और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, Eklavya Study Point है मेरा यूज़र नेम है, और आप वहाँ पे मुझसे कुछ पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दक्षिण एशिया। तो जो South ASIA है, जो दक्षिण एशिया है, आखिर उसमें कौन कौन से देश हैं ये हमें पता होना चाहिए। तो जैसे देखिए, भारत जो है वो दक्षिण एशिया का मुख्य देश है, पाकिस्तान आ जाता है, नेपाल आ जाएगा, इसमें भूटान आ जाएगा, मालदीव आ जाएगा, श्रीलंका और बांग्लादेश। इसमें अफगानिस्तान को भी शामिल किया जाता है और इसमें म्यांमार को भी शामिल किया जाता है। ठीक है, तो मेन जो देश है वो ये हैं जो ऊपर लिखे हुए हैं, बाकी इनको भी इसमें शामिल कर लिया जाता है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा चीन का, क्योंकि जब आप मैप देखोगे तो हो सकता है आपको ऐसा लगे कि चीन भी तो दक्षिण एशिया की तरफ ही है, क्योंकि भारत का पड़ोसी देश है, क्योंकि ये सभी भारत के पड़ोसी देश हैं। फिर आप सोचोगे चाइना को क्यों नहीं लिया, क्योंकि चाइना को फिर दक्षिण एशिया का मुख्य अंग नहीं माना जाता है। ये भी आपको पॉइंट याद रखना, हो सकता है ऐसा क्वेश्चन भी आपसे पेपर में आ जाए। तो ये हैं जो देश, ये दक्षिण एशिया के देश माने जाते हैं। अब एक क्वेश्चन आपके पेपर में आता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि दक्षिण एशिया के जो देश हैं यहाँ पे जो राजनीतिक प्रणाली है वो कैसी है, यानी पॉलिटिकल सिस्टम जो है, पॉलिटिकल व्यवस्था जो है वो कैसी है, शासन की व्यवस्था कैसी है। तो सबसे पहले बात करेंगे भारत और श्रीलंका की। देखिए, भारत जो है 1947 में आज़ाद हुआ था, श्रीलंका जो है 1948 में आज़ाद हुआ था। एक साल का ही इनकी आज़ादी में गैप है, आपको यहाँ दिख रहा है। अब बात करते हैं इनमें व्यवस्था कौन सी है, तो यहाँ पे लोकतांत्रिक व्यवस्था, यानी भारत और श्रीलंका में आज़ादी के बाद से ही लोकतंत्र जो है वो सफलतापूर्वक चला आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, सफल लोकतंत्र आप कह सकते हो। लेकिन अगर हम बात करते हैं नेपाल की, तो यहाँ पे पहले क्या था, राजतंत्र था, यानी राजा का शासन था। ठीक है, संवैधानिक राजतंत्र था, मतलब संवैधानिक राजा को जो अधिकार थे वो भी कुछ ना कुछ संविधान के दायरे में थे। हालांकि जो राजा था वो तानाशाही हो गया था, वो आपने आगे मैं आपको जब नेपाल के बारे में बताऊंगा वहां पे डिटेल में वो चीज़ें मिलेंगी। ठीक है, तो नेपाल में राजतंत्र, लेकिन अब राजतंत्र से धीरे धीरे ये भी लोकतंत्र की ओर आ गया है, यानी यहाँ पे राजतंत्र था और अब धीरे धीरे लोकतंत्र की ओर चला है। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट पाकिस्तान और बांग्लादेश। अब देखो, दोनों ही इस्लामिक कंट्री है ये, और यहाँ पे क्या है, सैनिक शासन और लोकतांत्रिक शासन। लोकतंत्र तो आप नाम का ही देखोगे पाकिस्तान के अंदर, मेन पाकिस्तान के अंदर सैनिक शासन है। अगर बांग्लादेश की बात करें तो यहाँ पे भी सैनिक शासन था, लेकिन धीरे धीरे वो लोकतंत्र की ओर हो गया है और वहाँ पे लोकतांत्रिक शासन है।
इसके बाद बात करते हैं अगला भूटान की। तो भूटान जो है इसमें राजतंत्र था, परंतु अब यहाँ पे क्या किया गया है, बहुदलीय लोकतंत्र की स्थापना की गई, यानी कि आप देख सकते हो कई सारी राजनीतिक पार्टियां यहाँ पे आ सकती हैं। इसके लिए यहाँ पे कदम उठाए जा रहे हैं। इसके बाद है मालदीव। मालदीव में क्या है कि ये 1968 तक एक सल्तनत हुआ करता था, लेकिन अब यहाँ पे इसको एक रिपब्लिक बना दिया गया है, इसको एक गणतंत्र बना दिया गया है और यहाँ पे अध्यक्षात्मक जो प्रणाली है उसको अपनाया गया है। ये अध्यक्षात्मक प्रणाली क्या होती है, ये सारी चीज़ें आप गूगल पे सर्च कर सकते हो या मेरी इलेवेंथ क्लास की वीडियो देख सकते हो, उस पर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाई हुई है, ठीक है। फिलहाल आपको यहाँ पे क्या याद रखना है जो आपके पेपर में आता है ये आपको समझना है। मैं दोबारा से हाईलाइट करता हूँ, ये चीज़ आपको याद रखनी है, पूछी जाती है। सबसे पहले भारत और श्रीलंका का आपको याद रखना है कि दोनों जगह लोकतंत्र है। फिर नेपाल का आपको याद रखना है राजतंत्र से लोकतंत्र की ओर। पाकिस्तान और बांग्लादेश का याद रखना है कि सैनिक शासन और लो, से लोकतांत्रिक शासन। हालांकि पाकिस्तान में कभी भी स्थायी लोकतंत्र या स्थायी सैनिक शासन नहीं रहा है, तो बदलता रहता है सिस्टम, लेकिन अगर मेन पावर देखें वहाँ पे असली जो सत्ता रहती है वो सैनिक के हाथों में ही रहती है, ठीक है, सेना के हाथों में ही रहती है। भूटान में राजतंत्र, लेकिन धीरे धीरे ये बहुदलीय लोकतंत्र की ओर बढ़ रहा है। मालदीव सल्तनत होता था, लेकिन अब ये गणतंत्र और एक अध्यक्षात्मक प्रणाली की ओर चला है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे याद रखनी है। अब बात करते हैं कि जो South ASIA के जो देश हैं इनके सामने जो मेन समस्या है, मुख्य समस्या है, वो क्या है। तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये देश जो है इनके आपस में नहीं बनती है, विवाद चलते रहते हैं इनके बीच में। तो क्या क्या समस्या है इनके बीच में, इसको देखते हैं। तो देखिए दक्षिण एशिया जो है ये एक संवेदनशील इलाका है। संवेदनशील मतलब आप इसको सेंसिटिव मान सकते हो क्योंकि ये संघर्ष वाला क्षेत्र है। यहाँ पे जो देश है इनके बीच में संघर्ष है। इसके बाद क्या है कि दक्षिण एशिया के जो देश है इनके बीच में सीमा विवाद है। भारत पाकिस्तान के बीच में आप देख लोगे, ठीक है, सीमा विवाद आपको दिख जाएगा। इसी तरीके से कई बार पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच में दिख जाता है, तो कहीं ना कहीं ये विवाद है। दक्षिण एशिया के देशों के बीच में नदी जल बंटवारे को लेकर विवाद है। भारत पाकिस्तान के बीच में, भारत बांग्लादेश के बीच में ये नदी जल जो बंटवारा है इसको विवाद देखने को मिलता है। फिर क्या है, दक्षिण एशिया के जो देश हैं इनमें जातीय संघर्ष है, जैसे कि जातीय संघर्ष मेनली श्रीलंका में, यहाँ पे जातीय संघर्ष देखने को मिलता है, ठीक है। और दक्षिण एशिया जो है इसलिए हम कह सकते हैं संवेदनशील इलाका है। संवेदनशील क्यों कह रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे इतने सारे संघर्ष हैं, चाहे वो सीमा विवाद हो, चाहे नदी जल विवाद हो, चाहे जातीय संघर्ष हो, या आपस में व्यापार को लेकर कोई विवाद हो जाए, तो मतलब विवाद ज़्यादा चलते हैं यहाँ पे, तो इसलिए इसे हम संवेदनशील इलाका कहते हैं। नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन आपके पेपर में आता है, इसको लिख लेना बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप प्रीवियस दस साल के पेपर, पिछले दस साल के पेपर मैंने करा रखे हैं, आप प्रीवियस ईयर की आप क्वेश्चन पेपर की वीडियो देखना, लगभग चौंतीस पैंतीस क्वेश्चन पेपर कराए मैंने, जिसमें बिहार के, झारखंड के, हरियाणा के, दिल्ली के, सीबीएसई के, मतलब स्टेट के भी करा रखे हैं, सीबीएसई के अलावा अलावा अलग भी करा रखे हैं। अगर आप उठा के देखोगे तो ये क्वेश्चन जितना रिपीट हुआ है शायद ही कोई क्वेश्चन इस चैप्टर से रिपीट होता हो। तो बिल्कुल इसे लिख लो, याद कर लो।
कि क्वेश्चन आ जाता है कि पाकिस्तान में जो लोकतंत्र है वो स्थायी क्यों नहीं रह पाता है, क्यों मतलब वहाँ फिक्स नहीं है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सेना का और धर्मगुरु जो होते हैं और जो भूस्वामी हैं, जो ताकतवर लोग हैं, इनका यहाँ पे दबदबा है। तो ये एक कारण है कि इनके दबदबे के कारण यहाँ पे लोकतंत्र जो है परमानेंट स्थापित नहीं हो पाया है। फिर क्या है कि भारत के साथ पाकिस्तान के जो रिलेशन है, संबंध है, वो तनावपूर्ण है। आप देखते हैं कि कुछ ना कुछ कश्मीर को लेकर या किसी अन्य मुद्दे को लेकर, आतंकवाद को लेकर हमारे भारत और पाकिस्तान के बीच में अगर हम देखें तो विवाद रहता है, ठीक है। तो इसकी वजह से भी क्या है, पाकिस्तान के अंदर अगर हम देखें तो वहाँ पे लोकतंत्र जो है वो स्थापित नहीं हो पा रहा है, ठीक है। और फिर क्या है कि पाकिस्तान में जो सेना समर्थक ग्रुप है वो ज़्यादा शक्तिशाली है, तो ये भी एक कारण बन जाता है। फिर यहाँ की जो राजनीतिक दल है पाकिस्तान के, वो बहुत ही ज़्यादा भ्रष्ट है। हमें लगता है कि भारत में ही ऐसा है, लेकिन नहीं, पाकिस्तान में तो और ज़्यादा बुरा हाल है। तो ये भी एक कारण बन जाता है। एक कारण ये भी है कि पाकिस्तान जो है यहाँ पे लोकतांत्रिक शासन को चलाने के लिए कोई अंतर्राष्ट्रीय समर्थन भी इनको प्राप्त नहीं हुआ। अमेरिका और पश्चिमी देश जो है, इन्होंने अपने स्वार्थ के लिए यहाँ पे सैनिक शासन को बढ़ावा दिया है। तो ये कुछ चार कारण बन जाते हैं जो आपके पेपर में आप अगर क्वेश्चन आता है तो आप लिख देना और आपके पूरे मार्क्स आपको इसके मिलेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में विवाद के मुख्य कारण क्या है। तो कई कारणों को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच में विवाद है। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से कारण हैं। एक तो है कश्मीर विवाद। कश्मीर क्या है आप देखते हो, ठीक है, भारत का हिस्सा है, लेकिन पाकिस्तान जो है वो क्या कहता है, वो इस पे अपना हक जताता है। वो कहता है कि जो कश्मीर है वो पाकिस्तान का एरिया है। तो इसको लेकर दोनों के बीच में क्या है, विवाद है। जबकि ये पूरा पूरा क्या है, भारत का हिस्सा, क्योंकि भारत से ही तो अलग होकर पाकिस्तान बना है, उनका थोड़ी कुछ अलग से था। तो ये एक विवाद का कारण है, इसे याद रखना। तो कश्मीर हमेशा से भारत और पाकिस्तान के बीच में एक विवाद का मुद्दा रहा है, ठीक है। पाकिस्तान जो है वो कश्मीर पर अपना दावा करता है। स्वतंत्रता के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच में कश्मीर को लेकर एक युद्ध भी हुआ था। इसमें कुछ हिस्सा जो था पाकिस्तान में के कब्जे में आ गया था, जिसको पीओके कहते हैं। कश्मीर का कुछ हिस्सा जो है पाकिस्तान के कब्जे में चला गया था, जिसको क्या कहा जाता है, पीओके कहा जाता है। लेकिन विवाद जो है वो आज तक है और इनका विवाद सुलझेगा नहीं, ठीक है। हालांकि भारत की ओर से कई बार बातचीत और अन्य रास्ते अपनाए गए, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से हमेशा जो है आतंकवाद और ये रास्ते अपनाए जाते हैं, तो इसके कारण विवाद और ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। तो एक आतंकवाद भी एक मुद्दा हो जाएगा, ये भी याद रखना, ठीक है। भारत और पाकिस्तान के बीच में विवाद का एक मुद्दा आतंकवाद भी है। अब देखते हैं आगे नदी जल विवाद। दोनों देशों के बीच में, भारत और पाकिस्तान के बीच में सिंधु नदी का जल विवाद जो है वो प्रमुख है। हालांकि 1960 में एक समझौता हुआ था जिसकी वजह से ये जल संधि जो है वो चल रही है, लेकिन अभी भी कभी-कभी कुछ विवाद देखने को मिल जाते हैं। सफलतापूर्वक चल रही है लेकिन फिर भी कुछ विवाद देखने को मिलते हैं। आतंकवाद, ये मैंने आपको बताया था, ये मेन मुद्दा है।
आतंकवाद भारत और पाकिस्तान के बीच में एक विवाद का मुख्य मुद्दा है, क्योंकि पाकिस्तान की तरफ से जो भारत विरोधी गतिविधियां हैं उसको क्या करता है पाकिस्तान, बढ़ावा देता है। आतंकवादियों को पाकिस्तान ट्रेनिंग देता है, उनको पैसा देता है, उनको हथियार उपलब्ध कराता है और भारत पे हमले के लिए, भारत को नुकसान पहुंचाने के लिए उनको उकसाया जाता है और उनको पूरी सहायता दी जाती है पाकिस्तान की तरफ से। तो ये आतंकवाद जो है एक मुद्दा बन जाएगा। फिर क्या है कि भारत विरोधी गतिविधि, पाकिस्तान की जो खुफिया एजेंसी आईएसआई वह बांग्लादेश और नेपाल के गुप्त ठिकानों से जो नॉर्थ ईस्ट है, नॉर्थ ईस्ट वाला जो भारत है, वहाँ पे भारत विरोधी अभियानों में संलग्न होने का संलग्न रहती है, जिसके कारण क्या है इन भारत और पाकिस्तान के बीच में विवाद है। ठीक है, एक है सरक्रिक रेखा। आपने देखा होगा गुजरात राज्य जो है यहाँ पे कच्छ है स्थान, कच्छ में एक जगह है रण, रण में क्या है सरक्रिक रेखा है, वहाँ पे उस जगह को लेकर विवाद है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे कुछ संसाधन है, यूरेनियम वगैरह जैसे संसाधन, तो उसके लिए उसके लिए भारत और पाकिस्तान के बीच में विवाद है। हालांकि वो हिस्सा भारत का है, लेकिन पाकिस्तान का कहना यह है कि वो भी वहाँ पे भी मतलब वो अपना हक जताता है, जिसकी वजह से विवाद हो जाता है। इसके बाद है सियाचिन ग्लेशियर विवाद। भारत और पाकिस्तान के बीच में सियाचिन ग्लेशियर पर नियंत्रण तथा हथियारों की होड़ को लेकर भी तनातनी देखने को मिलती है। नेक्स्ट है भारत पाकिस्तान के बीच में युद्ध। आपको पता होगा कि भारत पाकिस्तान के बीच में मुख्यतः चार युद्ध हुए हैं। पहला युद्ध जो था वो तो आज़ादी के समय ही हो गया था 47-48 में कश्मीर मुद्दे को लेकर। दूसरा जो युद्ध है वो 1965 में पाकिस्तान ने क्या करा था, भारत पे आक्रमण करा था। फिर भारत ने पाकिस्तान को जवाब दिया था और इसमें भी क्या हुआ, चारों युद्ध में देखे जाए तो पाकिस्तान की हार हुई है, ये आपको याद रखना है। फिर 1971 में भारत पाकिस्तान के बीच में युद्ध हो गया था, उसमें क्या है बांग्लादेश संकट, यानी बांग्लादेश वाला विवाद जो था इसको लेकर। इसके बाद 1999 की बात करें, 1999 की बात करें तो फिर एक युद्ध हुआ था जिसको काली कारगिल युद्ध के नाम से जानते हैं। तो ये चार युद्ध जो है ये महत्वपूर्ण है, ये आपको लिख लेने हैं, याद कर लेने हैं। अब बात करते हैं परमाणु परीक्षण की, क्योंकि कई बार इससे भी क्वेश्चन आ जाता है, इससे क्वेश्चन आएगा तो शॉर्ट क्वेश्चन आएगा, ठीक है, परमाणु परीक्षण को लेकर छोटा क्वेश्चन। तो देखिए अब यहाँ पे बात करें, यहाँ पे पहला परमाणु परीक्षण तो मैंने लिखा ही नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ। भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण किया था 1974 के मई महीने में, ठीक है। भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण कब किया था? 1974 के मई महीने में, फर्स्ट। इसके बाद 1990 के दशक में भारत और पाकिस्तान दोनों ने अपने परमाणु परीक्षण करे। भारत ने अपना दूसरा पर, परमाणु परीक्षण कब किया? सेकंड, यह 1998 में। कहाँ पे किया था? राजस्थान में जो पोखरण नामक स्थान है यहाँ पे अपना परमाणु परीक्षण किया था, ठीक है। और पाकिस्तान ने उस हमारे जो सेकंड परीक्षण हुआ इसके कुछ दिनों के बाद पाकिस्तान ने भी कर दिया। पाकिस्तान ने चगाई की पहाड़ियों पे किया था। और ये जो क्वेश्चन है ना, ये वाला क्वेश्चन, बलूचिस्तान चगाई की पहाड़ी, ये क्वेश्चन ना पेपर में आया हुआ है, याद रखना, ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं कई बार, तो ये इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे आपको याद रखना है भारत का पहला परमाणु परीक्षण तो आप 1974 बोलोगे, दूसरा परीक्षण की बात करें तो 1998 बोलोगे, ठीक है। तो ये दोनों चीज आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु नदी जल समझौता।
तो आपको पता होगा कि सिंधु नदी जल समझौता जो है ये भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ है। और ये कब हुआ था? तो 1960 में। किसने करवाया था? तो ये वर्ल्ड बैंक ने, यानी विश्व बैंक की सहायता से हुआ था। इस समझौते पे उस समय प्रधानमंत्री भारत के थे जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान से थे अयूब खान। इन दोनों ने इस पे हस्ताक्षर किए थे और ये समझौता किया था। तो सिंधु नदी जल समझौता आ जाता है पेपर में, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन है ताशकंद समझौता। शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि ताशकंद समझौता कब हुआ था? तो देखिए 1966 में हुआ था समझौता। अब मैं आपको बताऊं क्या हुआ था कि 1965 में जो भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था, ठीक है, उसके एक साल के बाद 1966 में ये समझौता कराया गया था। तो इसके लिए क्या था कि भारत से लाल बहादुर शास्त्री जो हैं वो गए थे ताशकंद समझौता कराने के लिए वहां पे। लेकिन क्या हुआ कि ताशकंद में इनकी अचानक से मृत्यु हो गई और आज तक ये विवाद का विषय है कि इनकी मृत्यु कैसे हुई, क्या मतलब उसके पीछे कारण था। तो ये भी आपको याद रखना है, पूरा डिटेल में बता दिया। इसके बाद देखो अगला ये क्वेश्चन आ जाता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में शिमला समझौता कब हुआ था? तो 1972 में। तो देखिए आपको पता है 1971 में भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ था, किस चीज को लेके? बांग्लादेश संकट। अभी मैंने आपको बताया था जब चार युद्ध बताए थे, उसके एक साल के बाद एक समझौता होता है 1972 में जिसको शिमला समझौता कहा जाता है। इस समय में कौन थी भारत की प्रधानमंत्री? इंदिरा गांधी। तो ये दो लाइनें याद रखनी है, इससे कुछ भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कुछ भी, ठीक है। हो सकता है पूछ ले कि बताइए शिमला समझौता में भारत की प्रधानमंत्री कौन थी, तो आपको इंदिरा गांधी याद रखना है। ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो मैंने आपको जो पूछा जाता है वो सब कुछ बता दिया है। अब बात करते हैं श्रीलंका की। श्रीलंका का जातीय संघर्ष। श्रीलंका में बहुसंख्यक सिंगली समुदाय है, यानी यहाँ पे जो जिनकी संख्या ज्यादा है वो सिंगली लोग हैं, और यहाँ पे भारत के तमिल लोग भी बस गए हैं जाके। तो भारत के जो अल्पसंख्यक तमिल लोग हैं वो कहाँ पे बस गए हैं? श्रीलंका में। इनके बीच में फिर जातीय संघर्ष है। श्रीलंका के जो बहुसंख्यक समुदाय है जिसको सिंगली कहा जाता है, ये जो ये विरोध करते हैं, किस चीज़ का विरोध करते हैं कि भारत के जो तमिल वहाँ पे बस गए ना उनका विरोध करते हैं। ये कहते हैं जो श्रीलंका है वो सिंगली लोगों का है और ये जो तमिल लोग हैं ये बाहरी लोग हैं, ये यहाँ पे आके बसे हुए हैं, तो इनके बीच में विवाद है। सिंगली जो राष्ट्रवादी हैं वो ये मानते हैं कि श्रीलंका में तमिलों के साथ कोई रियायत नहीं बरतनी चाहिए, ठीक है, जरा भी उनके साथ कोई रियायत नहीं बरतनी चाहिए। और तमिलों के प्रति उपेक्षा भरे बर्ताव से एक उग्र तमिल राष्ट्रवाद की आवाज बुलंद हुई। अब देखो क्या था, जब सिंगली लोग तमिल लोगों के साथ ऐसा बर्ताव करते थे तो ऐसे में क्या हुआ, तमिलों ने एक संगठन बनाया और एक उग्र तमिल संगठन आप कह सकते हो इसे, जिसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं लिट्टे, यानी उग्र तमिल संगठन जो है इसका पूरा नाम है liberation tiger of Tamil Eelam, ठीक है, liberation tiger of Tamil Eelam, जिसको हम शॉर्ट में लिट्टे कहते हैं।
तो ये संगठन बनाया और ये जो लिट्टे है ये श्रीलंका की सेना के साथ इसका संघर्ष चलता रहता है, यानी तमिलों का संगठन जो है उसका श्रीलंका की सेना के साथ संघर्ष चलता रहता है और इसने तमिलों के लिए एक अलग देश की मांग कर दी है। अब श्रीलंका जो है छोटा सा है, आप देखते हो भारत में, भारत के मैप को जब आप देखोगे तो दक्षिण जो नीचे दक्षिण हिस्सा है उसमें आप श्रीलंका देखते हो, तो श्रीलंका के कुछ हिस्से में तमिल लोग जो हैं वो बसे हुए हैं। वो क्या कहते हैं कि हमें उस हिस्से में अपना अलग देश बना दो, तो इसको लेकर यहाँ पे क्या है, विवाद है। जो सिंगली लोग इस चीज़ को बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। तो ये तो हो गया श्रीलंका का मुद्दा। अब श्रीलंका में जातीय संघर्ष के बावजूद भी यहाँ पे आर्थिक उन्नति बहुत हुई है। श्रीलंका में इतना जातीय संघर्ष है उसके बाद भी तरक्की बहुत ज़्यादा की है इसने। तो देखिए इसमें ये क्वेश्चन पेपर में आता है तो कैसे लिखोगे, इसमें लिखेंगे हम कि श्रीलंका में बहुसंख्यक सिंगली समुदाय और अल्पसंख्यक तमिल समुदाय के बीच में जातीय संघर्ष है, लेकिन इसके बावजूद भी आर्थिक क्षेत्र में देखें तो श्रीलंका ने तरक्की की है। हालांकि आज के समय में श्रीलंका डूब रहा है, आपने देखा होगा, लेकिन ये जो NCERT आपकी पुरानी है तो पुराने समय के हिसाब से हमें बताना है, ठीक है। आगे देखिए, जनसंख्या की वृद्धि पर श्रीलंका ने सफलतापूर्वक नियंत्रण किया। ये पॉइंट याद रखना है कि सबसे पहले जनसंख्या पर नियंत्रण कर लिया SOUTH ASIA में। दक्षिण एशिया में अपनी अर्थव्यवस्था का सबसे पहले उदारीकरण भी श्रीलंका ने कर दिया। श्रीलंका का जो जीडीपी है उसे देखा जाए तो वो काफ़ी, मतलब देश तो वो छोटा है लेकिन इसकी जीडीपी काफ़ी अच्छी है। फिर संघर्षों के बावजूद भी श्रीलंका में लोकतांत्रिक राज व्यवस्था है। इतने संघर्ष होने के बाद भी यहाँ पे लोकतंत्र कायम है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है। अब बात करते हैं भारत और बांग्लादेश के बीच में सहयोग तथा संघर्ष के मुद्दे। भारत और बांग्लादेश के रिलेशन भी पेपर में आ जाते हैं, तो उसमें क्वेश्चन ये आता है कि भारत और बांग्लादेश के बीच में कोई तीन ऐसे मुद्दे बताओ जहां पे सहयोग दिखता हो भारत और बांग्लादेश के बीच में। और कई बार पूछ लेते हैं कि वो तीन ऐसे मुद्दे बताओ जहां पे विवाद देखने को मिलता है, ठीक है। कई बार इसी क्वेश्चन को घुमा के सकारात्मक और नकारात्मक ऐसे वर्डिंग यूज करके भी पूछ लेते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। तो मैं आपको दिखाता हूँ सकारात्मक और नकारात्मक क्या है, या फिर सहमति और असहमति के मुद्दे कौन से हैं। तो किन बातों पे भारत और बांग्लादेश सहमत है, पहले ये देखो। आपदा प्रबंधन का मुद्दा जो है इसमें दोनों के बीच में सहमति है। पर्यावरण के मुद्दे को लेकर जो दोनों सचेत हैं और दोनों के बीच में सहमति है। लुक ईस्ट एक्ट ईस्ट की नीति यानी पूर्व चलो की ओर की जो नीति थी उसमें भी भारत और बांग्लादेश सहमत है। जो दोनों के बीच में व्यापार के मुद्दे हैं उस पर भी सहमत है। तो ये कुछ ऐसे मुद्दे हैं जहाँ पे सहमत है, लेकिन कुछ ऐसे मुद्दे हैं जहाँ पे विवाद हो जाता है। कहाँ पे विवाद हो जाता है? नदी जल का, नदी का जो जल है उसकी बंटवारे को लेकर, ठीक है। भारत में क्या है, अवैध रूप से बांग्लादेशी बसे हुए, इसको लेकर विवाद है। भारत विरोधी जो कट्टरपंथी इस्लामी जमात है इसका समर्थन करता है बांग्लादेश, इसको लेकर विवाद है। भारत को प्राकृतिक गैस निर्यात ना करने का जो फैसला है इसको लेकर विवाद है। तो ये तीन चार पॉइंट ऐसे हैं जो आपको याद रखने हैं।
इसके बाद है नेपाल में किस प्रकार लोकतंत्र बहाल हुआ। नेपाल में लोकतंत्र की बात बतानी है आपको। तो देखिए नेपाल की बात करें तो प्रा, अगर प्राचीन समय में देखो तो ये हिंदू देश था। आधुनिक काल में कई वर्षों तक यहाँ पे संवैधानिक राजतंत्र रहा। मैंने आपको बताया था कि राजतंत्र था, राजा का शासन था। फिर क्या होता है कि राजनीतिक दल और आम जनता जो थे वो ज, वो ठीक है एक अच्छे शासन की मांग कर रहे थे, लेकिन राजा जो था उसने अपनी सेना की सहायता से पूरा नियंत्रण कर रखा था सत्ता पे। ऐसे में एक मजबूत लोकतंत्र समर्थक आंदोलन हुआ। लोगों ने क्या करा, राजा के खिलाफ एक आंदोलन कर दिया। फिर उन्नीस सौ नब्बे में जो रा, राजा थे इन्होंने क्या करा, लोकतांत्रिक संविधान की मांग मान ली, क्योंकि बहुत ज़्यादा इन पे दबाव आ रहा था, जनता बड़े लेवल पे विरोध कर रही थी। तो उन्होंने बोल दिया ठीक है हम लोकतांत्रिक संविधान ले आएंगे। यहाँ पे देखो यहाँ तक ठीक है, इसके बाद होती है समस्या। लोकतांत्रिक सरकारों के समक्ष कई समस्याएं आई। 1990 के दशक में देश के कई भागों में माओवादी जो लोग थे यहाँ पे अपना प्रभाव जमाने में सफल हो गए। राजा की सेना माओवादी माओवादियों का खुला संघर्ष चला। एक तरफ थी राजा की सेना, दूसरी तरफ थे माओवादी लोग, और इन्हीं माओवादियों से माओवादियों से प्रभावित होकर भारत में नक्सलवादी बने हैं, ठीक है। तो जो राजा की सेना थी और ये जो माओवादी लोग थे इनके बीच में क्या हुआ, विवाद हुआ। कुछ समय तक राजा की सेना हो गई, लोकतंत्र समर्थक लोग हो गए और माओवादी, इनके बीच में त्रिकोणीय संघर्ष चलता रहा, ठीक है। तीनों आपस में क्या थे, लड़ते रहे। 2002 में राजा ने संसद को भंग करके सरकार को गिरा दिया। इस तरह जो थोड़ा बहुत वहाँ पे नाम मात्र का लोकतंत्र था वो भी खत्म हो गया, ठीक है, वो भी खत्म हो गया। फिर अप्रैल 2006 में एक बहुत बड़ा आंदोलन हुआ नेपाल में, देशव्यापी यानी पूरे नेपाल में लोकतंत्र के समर्थन में आंदोलन हुआ, प्रदर्शन हुआ। इसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ, जो वहां के राजा थे राजा ज्ञानेंद्र, ये मजबूर हो गए और इन्होंने वापस से संसद को क्या करा, बहाल कर दिया। जो संसद भंग करी गई थी उसको बहाल कर दिया। ये प्रदर्शन जो थे ये इसमें सात दलों का गठबंधन यानी सेवन पार्टी अलायंस था। सात पार्टियां अलग अलग जो थी वो एक साथ मिल गई थी। माओवादी लोग एक साथ मिल गए थे, सामाजिक कार्यकर्ता जो थे एक साथ मिल गए थे, यानी सभी एक साथ आ गए थे राजा के खिलाफ। माओवादी समूह ने सशस्त्र संघर्ष की राह छोड़ दी क्योंकि राजा ने इनकी बात मान ली थी, तो ऐसे में इन्होंने जो संघर्ष की राह जो थी वो छोड़ दी थी। 2008 में क्या हुआ, नेपाल में राजतंत्र खत्म कर दिया गया, ठीक है। क्या खत्म कर दिया गया, यहाँ से राजतंत्र, राजा का शासन, और ये लोकतांत्रिक गणराज्य बन गया। और 2015 में नेपाल में नया संविधान जो था वो बना दिया गया, अपनाया गया। हालांकि नेपाल में संविधान में कई बार मतलब परिवर्तन वगैरह किया गया जा चुका है, ठीक है, लेकिन फिर भी यहाँ पे कुछ मुद्दे जो ऐसे हैं जो आज भी विवाद के और कुछ मुद्दे ऐसे हैं जो सुलझा लिए गए हैं। तो नेपाल की पूरी स्टोरी थी, यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं। एक क्वेश्चन ये बन जाता है कि भारत का एक देश के साथ समझौता है, वो कौन सा देश है जिसके साथ भारत का ऐसा समझौता है जिसके जिसके तहत भारत के लोग उस देश में और उस देश के लोग भारत में बिना वीजा के आ जा सकते हैं, तो वो देश है नेपाल। अगर आप नेपाल जाना चाहो तो आपको किसी वीजा की जरूरत नहीं पड़ेगी। नेपाल का कोई व्यक्ति भारत आना चाहे तो उसको वीजा की जरूरत नहीं पड़ेगी, समझ रहे हो। तो ये एक समझौता हो रखा है, तो ये भी आपको याद रखना है।
अब बात करते हैं मालदीव की, इंपॉर्टेंट है। हालांकि मालदीव से कोई क्वेश्चन आपके पेपर में आता नहीं है, लेकिन फिर भी आप याद रखें कि हो सकता है आ जाए क्वेश्चन, ज़्यादा ऐसा मतलब ज़्यादातर हमने देखा है क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, लेकिन फिर भी क्या पता इस बार आ जाए, तो इसलिए आपको याद रखना है। मालदीव की राजनीतिक प्रणाली के बारे में बताता हूँ। देखो मालदीव जो है 1968 तक एक सल्तनत हुआ करता था, छोटा सा द्वीप के रूप में आप देखोगे इसको। 1968 में यहाँ पे एक गणतंत्र बना और यहाँ पे मतलब जो शासक थे वो जनता द्वारा चुने जाने लगे, ठीक है। यहाँ शासन की अध्यक्षात्मक प्रणाली को अपना लिया गया। होता क्या है कि 2005 के जून में मालदीव की संसद में बहुदलीय प्रणाली को अपनाने के पक्ष में मतदान किया गया। बहुदलीय प्रणाली का मतलब है एक से अधिक पार्टियां, मतलब कई सारी यहाँ पे राजनीतिक पार्टियां आ सकती हैं, इसके पक्ष में मतदान हुआ। फिर यहाँ पे एमडीपी पार्टी है, मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी एमडीपी, इसका क्या है कि देश के राजनीतिक मामलों में प्रभुत्व है। जैसे हमारे देश में अगर देखा जाए तो अभी तक कांग्रेस का प्रभुत्व था, ठीक है, ऐसे ही यहाँ पे क्या है एमडीपी का प्रभुत्व है। 2005 के चुनाव के बाद मालदीव में लोकतंत्र जो है मजबूत हुआ, क्योंकि इस चुनाव में विपक्षी जो दल थे इनको कानूनी मान्यता जो थी वो मिल गई थी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अब यहाँ पे हमारा खत्म हो जाता है मेन मालदीव का, लेकिन अब देखो यहाँ पे वही चीज़ें दोबारा है। ये आपके सपोर्टिंग मटेरियल में इसमें दो तीन पॉइंट एक्स्ट्रा दे रखे हैं जो आपके NCERT में नहीं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। 1968 तक सल्तनत होता था, ये हमने पढ़ लिया। 1968 में गणतंत्र बना और यहाँ पे अध्यक्षात्मक प्रणाली अपनाई गई, ये भी हमने पढ़ लिया। 2005 के जून में मालदीव की संसद जो थी उसमें बहुदलीय प्रणाली को अपनाने के पक्ष में बात हुई, ये भी हमने मान लिया था, पढ़ लिया था। एमडीपी जो है वो देश के राजनीतिक मामलों में इसका प्रभुत्व है, ये भी हमने समझ लिया है। अब देखो यहाँ पे क्या क्या चीज़ें महत्वपूर्ण है। 2005 के चुनाव के बाद मालदीव में लोकतंत्र मजबूत हुआ है, ये पॉइंट आपको याद रखना है, ये आपके NCERT में नहीं मिलेगा, क्योंकि इस चुनाव में विपक्षी दलों को कानूनी मान्यता दी दी गई थी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अब अन्य पार्टियों को भी मौका दिया गया। फिर क्या इसके बाद एक पॉइंट है कि मालदीव के साथ भारत के संबंध जो है वो अच्छे हैं। फिर है 1988 में, 1988 में मालदीव में भाड़े के सैनिक द्वारा षड्यंत्र, मतलब कुछ भाड़े के सैनिक श्रीलंका वगैरह की साइड से आए थे जिन्होंने मालदीव पे हमला किया था। फिर ऐसे में मालदीव ने भारत से मदद मांगी थी, तो भारत ने तुरंत अपनी सेना भेज दी और मालदीव की मदद की। तो इससे भी पता लगता है कि दोनों के रिलेशन अच्छे हैं। इसके बाद क्या है, भारत ने मालदीव के आर्थिक विकास के लिए, पर्यटन के लिए, मत्स्य उद्योग के लिए पूरी सहायता की है। इसके बाद क्या है, भारत मालदीव ने नवंबर 2020 में, ये आपको पॉइंट आपके NCERT में नहीं मिलेंगे क्योंकि ये करंट का डाटा है, तो नवंबर 2020 में चार समझौते किए हैं, एमओयू, ठीक है। उसमें क्या है कि आगे देखो, उच्च प्रभाव सामुदायिक विकास परियोजना के लिए दो समझौते पर हस्ताक्षर हुए। खेल और युवा मामलों के सहयोग पर भारत और मालदीव के बीच में समझौता हुआ है, और भारत ने मालदीव को एक बड़ा पैकेज भी दिया है, ठीक है, बड़ा पैकेज इसकी सहायता करने के लिए, तो ये भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पे हमारा जो मालदीव वाला टॉपिक है वो भी खत्म हो जाता है। अब एक लास्ट क्वेश्चन आप देखिए, ये पेपर में आता है कि दक्षिण एशिया में लोकतंत्र का जो रिकॉर्ड है वो मिला जुला है, फिर भी जनसाधारण जो है वो लोकतंत्र का समर्थक है। आप बताइए कैसे? तो देखिए क्या है कि आप अगर ध्यान से देखोगे तो आपको पता लगेगा कि ज़्यादातर जो दक्षिण एशिया के देश हैं वहाँ पे लोकतंत्र को पसंद किया जाता है, ठीक है। तो इसके लिए क्या किया गया था कि दक्षिण एशिया के पांच देशों में एक सर्वे करा था, जिसमें बांग्लादेश, भारत, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका ये देश शामिल थे। तो यहाँ पे सर्वे हुआ तो बाद में ये पता लगा कि जनता जो है वो लोकतंत्र को ज़्यादा पसंद करती है, ठीक है, लोकतंत्र को ज़्यादा पसंद करती है। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर जो है खत्म हो जाता है। तो telegram group को ज्वाइन कर लो, class twelve E S P new group. ये जो आप देख रहे हो सेम यही चीज़ आपको टेलीग्राम में जाके टाइप करना है सर्च में, बिना स्पेस दिए, कोई स्पेस नहीं देना, लगातार टाइप करना है, तो आपको हमारा ग्रुप मिल जाएगा, उसमें जुड़ जाइए। वहाँ पे आपको वीडियोस वगैरह के लिंक जो है वो मिल जाया करेंगे टाइम पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को। जय हिंद, जय भारत।